और अभी अभी अखिलेश यादव ने केजरीवाल का समर्थन किया है। उन्होंने कहा कि समन भेजना बीजेपी का पॉलिटिकल एजेंडा है।
ना कर सके इसलिए इस तरह की चीज़ें करी जा रही हैं।
देखिए, ये कोई नई चीज़ नहीं हो रही है कि जितने भी विपक्ष के नेता हैं उनके खिलाफ लगातार सरकार कार्रवाई कर रही है, दबाव बना रही है और बदनाम कर रही है। सबसे बड़ी बात है कि उनकी क्रेडिबिलिटी पे सवाल खड़ा करना चाहती है एजेंसीज, और पूरा देश जानता है कि एजेंसीज का इस्तेमाल हो रहा है। सरकार के खुद लोग कहते हैं कि एजेंसी का इस्तेमाल होने से सरकार का ही नुकसान होगा। अगर ये घटना हो रही है, केवल एक पॉलिटिकल पार्टी, एक लीडर के साथ नहीं है, देश के जितने भी विपक्षी नेता हैं एक एक कर करके उनके खिलाफ कार्रवाई हो रही है, केवल जनता में दिखाने के लिए। सच्चाई तो ये है कि सबसे बड़ा स्कैंडल क्या हुआ, नोटबंदी, जीएसटी या पॉलिसी के बाद भी लोगों के पास नोट पकड़ा जा रहा है, आप किसी को भी परेशान कर रहे हैं, तो ये केवल पॉलिटिकल एजेंडा है उनका, लोगों को गुमराह करने का।
सर 2024 से पहले आज कांग्रेस की भी एक बैठक हुई है।
तो पूरा इंडिया अलायंस इस मुद्दे पर एक साथ जरूर आ रहा है और एक साथ एक दूसरे का समर्थन करते हुए भी तमाम पार्टी के नेता नजर आ रहे हैं। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ आम आदमी पार्टी के बड़े नेता और दिल्ली सरकार में मंत्री saurabh bhardwaj जुड़ गए हैं। saurabh bhardwaj जी, स्वागत है आपका इंडिया टीवी पर। आप लोग बार बार कह रहे हैं कि ईडी गिरफ्तार कर लेगी, arvind kejriwal को गिरफ्तार कर लेगी। सबसे पहले तो मैं यही जानना चाह रही हूं आपसे कि आपके सूत्रधार कौन है, आप लोगों को कैसे पता चल रहा है कि गिरफ्तारी हो सकती है?
देखिए, अभी तक जब जब हमारे नेताओं पे कार्रवाई हुई, चाहे वो सत्येंद्र जैन हो, चाहे वो मनीष सिसोदिया हो, हम लोगों ने आप लोगों के माध्यम से देश की जनता को पहले ही बताया कि अब इनकी गिरफ्तारी होगी। और हमसे सवाल पूछे गए, अरे आपको कैसे मालूम है? अब जैसे आप लोगों के सोर्सेज होते हैं, हमारे भी सोर्सेज होते हैं।
हम्म
जैसे आप नहीं बता सकते कौन आपके सोर्स हैं, ऐसे हम भी नहीं बता सकते कि हमारे कौन सोर्स हैं। मगर हर विभाग के अंदर ऐसे अधिकारी हैं जो ये समझते हैं कि जो हो रहा है वो गलत हो रहा है, कानून के खिलाफ हो रहा है। बेचारे अपनी मजबूरी में डर के कारण सरकार का साथ दे रहे हैं, मगर वो अपने अपने तरीके से ये इंडिकेशन देते हैं कि भाई अब ये गैर कानूनी ढंग से ये गिरफ्तारी होने वाली है। और जितना मैं समझता हूँ, आज सुबह सात बजे arvind kejriwal जी के घर पे ईडी को आना था। उसके लिए जो एजेंसी तैयारी करती है वो सारी तैयारियां हो रखी थी। जिन जिन अन्य एजेंसियों से मदद लेनी होती है वो ले रखी थी। सुबह सात बजे उन्हें आना था, पूछताछ के बहाने वहां आते और वो अरविंद जी को गिरफ्तार करते। बट रात को इतना शोर मच गया, आपके मीडिया के साथियों ने इस खबर को उठा लिया, ईडी प्रेशर में आ गई। इस कारण जो है ये आज की कार्रवाई जो है वो ईडी ने टाल दी है।
हम्म saurabh bhardwaj जी, समन आ रहे हैं, तीन समन आ चुके हैं, चौथा समन ईडी केजरीवाल, arvind kejriwal को भेजने जा रही है। एक बार सीबीआई के सामने arvind kejriwal पेश भी हो चुके हैं। दिक्कत क्या आ रही है, क्यों ईडी के सामने पेश होने से परहेज है? और सिर्फ arvind kejriwal नहीं, झारखंड में हेमंत सोरेन, बिहार से तेजस्वी यादव, तो क्या इंडिया अलायंस ने मिलकर यह तय किया है कि ईडी को इंतजार कराना है?
देखिए, एक तो ईडी, सीबीआई जैसी एजेंसीज की जो विश्वसनीयता थी, क्रेडिबिलिटी थी, आज वो लगभग शून्य पे है। अब आप पूछेंगे क्यों है? उसका जवाब ये है, हेमंत बिस्व शर्मा कांग्रेस के नेता हुआ करते थे, उनके ऊपर जांच चल रही थी, बड़ी-बड़ी एजेंसियां पीछे पड़ी थी। भारतीय जनता पार्टी ने छह महीने कैंपेन चलाया। उसी तरीके से शुभेंदु अधिकारी थे, मुकुल रॉय थे, छगन भुजबल थे, अजीत पवार थे, पेमा खांडू थे, ऐसे दर्जनों नेता थे जिनके खिलाफ ईडी और सीबीआई की जांच चल रही थी, सम्मन आ रहे थे, बुलाया जा रहा था, भ्रष्टाचारी कहा जा रहा था। अब वो एक दिन बीजेपी में आ जाते हैं, अगले दिन से सारी जांच ठंडे बस्ते में चली गई। मैंने अखबार में नहीं पढ़ा कि इन लोगों को कभी बुलाया होगा। तो ये बात अब साफ हो गई पूरे देश के सामने कि जो एजेंसीज हैं ये सिर्फ केंद्र सरकार के राजनीतिक साध को, चीजों को साधने के लिए जो है ये इस्तेमाल हो रही हैं। तो अब इनकी क्या क्रेडिबिलिटी बची? कोई कानून की किताब ऐसी बता सकती है कि आप पे ये कानून की धारा है, आप पे ये इन्वेस्टिगेशन है, मगर आप बीजेपी में आ गए तो वो सारी इन्वेस्टिगेशन जो है ठंडी हो गई। तो कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है। अब आप जबरदस्ती किसी को बुलाएं। अब नेताजी ने क्या बोला? सीएम साहब ने बोला भाई आप मुझसे क्या जानना चाहते हैं आप पूछ लीजिए, आप बताने के लिए तैयार नहीं है, आप, आप मांग लीजिए, आप लिखित में प्रश्न भेज दीजिए, आपको जवाब मिल जाएगा।
ईडी के सामने जब प्रश्न के जवाब देने के लिए तैयार हैं arvind kejriwal, जांच में सहयोग करने के लिए तैयार हैं arvind kejriwal, तो ईडी के सामने पेश करने में ही क्या परहेज है? ईडी के सामने जाने से ही क्या परहेज है?
वही तो मैं जाना क्या क्या चाहती है, तभी तो देखिए क्या शंका क्या है। हम कह रहे हैं कि उन्हें गिरफ्तार करेंगे, भारतीय जनता पार्टी और ईडी कह रही है हमें गिरफ्तार नहीं करना, हमें तो सवाल पूछना है। अरे अगर सवाल पूछना है तो पूछ लो लिखित में, हम लिखित में जवाब दे देंगे। फिर आप कहेंगे नहीं नहीं हमें सवाल ऐसे नहीं पूछ रहे, हमें बुलाना है। तो इससे आपकी नीयत के ऊपर शक और ज्यादा गहराता है कि आपको सवाल ववाल से कोई लेना देना नहीं है, आप सिर्फ उनको बुला के गिरफ्तार करना चाहते हैं। वरना सवालों के जवाब तो लिखित में आ जाएंगे, आपको जो डॉक्यूमेंट्स चाहिए आप मांग लीजिए, आपको सारे डॉक्यूमेंट्स दे दिए जाएंगे। सीबीआई ने बुलाया था, हमें लगा चलिए ठीक है एक एजेंसी बुला रही है, हम लोग गए। मुख्यमंत्री जी ने सुबह से लेकर शाम तक आपने एक मुख्यमंत्री को वहां पे सीबीआई में बिठाया, आपने सवाल पूछे, सैकड़ों सवाल पूछे, सबके जवाब दे दिए गए। अब अगर आप रोज ही ये ड्रामा करेंगे और हर अपोजिशन पार्टी के नेता के पीछे आप जो है ये चीज करेंगे, फिर तो सबको साफ दिख रहा है ना, फिर क्या एजेंसी, क्या उसकी जो है अहमियत और क्या उसका कानून।
हम्म, गैर कानूनी ईडी के समन को आप भी बता रहे हैं, आपके नेता भी बता रहे हैं, खुद arvind kejriwal आज ये कह चुके हैं। अगर ईडी का समन गैर कानूनी है तो आप लोग कोर्ट क्यों नहीं जाते हैं? आप क्यों नहीं चैलेंज करते हैं कि ईडी जो कुछ कर रही है वो गलत कर रही है?
वो तो हम कर लेंगे। देखिए, जो हमें कानूनी सलाह मिलेगी उस हिसाब से हम वो काम कर लेंगे, मगर इस देश के अंदर हर चीज को ठीक करने के लिए कानून ही अगर जो है अदालत ही करे जाएं तो फिर सरकारों की क्या जरूरत है, फिर चुनावों की क्या जरूरत है। सिर्फ एक देश बनाया जाए और उस देश के अंदर ये अदालतें बना दी जाएं कि भाई यही देश चला लेंगी। सवाल तो आज उन एजेंसीज और उन एजेंसीज पर बैठी हुई केंद्र सरकार से है कि भाई ये एजेंसियां कैसी एजेंसियां हैं कि किसी के ऊपर पहले तो जांच करती हैं, वो भारतीय जनता पार्टी में आ जाए तो वो जांच बंद हो जाती है। ये कौन सा कानून है, ये हमें अब तक समझ में नहीं आया। भारतीय जनता पार्टी कह रही है नहीं नहीं ये एजेंसियां अपने हिसाब से काम कर रही हैं। अपने हिसाब से कैसे काम कर रही हैं? तो बिल्कुल आपके हिसाब से काम कर रही हैं। आपके खिलाफ जो लोग हैं उनको आप बुलाते हैं, उनको आप परेशान करते हैं। अब दूसरी बात कीजिए, जांच में सहयोग कर लो। मैं ये जानना चाहता हूं, ये जांच में सहयोग नाम का जो सर्टिफिकेट भारतीय जनता पार्टी बांटती है, उससे किसी को क्या फायदा हुआ? या तो ऐसा हुआ हो कि मनीष सिसोदिया जी की बेल लगी हो और ईडी के वकील ने वहां पे बोला हो नहीं जज साहब इन्होंने जांच में बहुत सहयोग किया, जब बुलाया मनीष सिसोदिया आ गए, जितनी देर बिठाया मनीष सिसोदिया बैठ गए, इनको अब बेल दे दी जाए, वो भी नहीं है। इस सहयोग का क्या फायदा है किसी सिटीजन को, इस सहयोग का क्या फायदा है किसी नेता को? कुछ नहीं कि आप जांच में सहयोग के नाम पे जेल में जब बंद हो जाइए और जेल में सड़िए और एक सर्टिफिकेट ले लीजिए भारतीय जनता पार्टी से कि भाई आप जांच में सहयोग कर रहे हैं।
आप लोग कह रहे हैं कि लोकसभा चुनाव नजदीक आ गए हैं, इसलिए दो महीने पहले arvind kejriwal जी को परेशान किया जा रहा है, उनकी गिरफ्तारी की साजिश रची जा रही है। जहां तक मैं जानती हूं दो नवंबर को पहली बार ईडी ने समन किया था, उस वक्त विधानसभा चुनाव का हवाला आप लोगों ने दिया था। फिर इक्कीस दिसंबर को दूसरा समन आपके पास आया था, तब निजी कारण बता दिए गए थे। फिर तीन जनवरी जिस, जिसको आपने राज्यसभा चुनाव और गणतंत्र दिवस की वजह से इग्नोर कर दिया। तीन समन ईडी भेज चुकी है। पहली बार जब भेजा था तब तो कोई लोकसभा चुनाव थे नहीं saurabh bhardwaj जी, तब तो जा सकते थे।
देखिए, तब तो हमारे विधानसभा के चुनाव थे और दूसरी बार जब सम्मन भेजा, ये आप भी जानती हैं, मैं भी जानता हूं, ईडी भी जानती है कि वो arvind kejriwal जी वहां पे विपासना में थे। तीसरा सम्मन भी जब भेजा तब भी वो विपासना में थे, तब सम्मन भेज दिया गया। तो, तो ये तो जानबूझ के भेजा गया, ये तो उनको जानते बूझते भेजा गया। 24 तारीख को भी विपासना में थे, वहां पे सम्मन भेजा गया। वहां पे क्या सम्मन जाता है? वहां तो कोई सम्मन नहीं जाता। और देखिए, आज भारतीय जनता पार्टी का जो भी एजेंडा चल रहा है, जो भी हो चाहे वो, हम वो जानते हैं, वो सब लोकसभा चुनाव के लिए चल रहा है, वरना और कोई कारण नहीं है।
देखिए, आप भी जानते हैं saurabh bhardwaj जी कि इस देश में चुनाव हर महीने किसी ना किसी राज्य में होते रहते हैं, तो क्या आप ईडी, सीबीआई को या जो केंद्रीय जांच एजेंसियां हैं उन्हें पहले जिससे पूछताछ करनी है पूछ लेना चाहिए कि भैया आप चुनाव में तो बिजी नहीं है, हम आपको नोटिस भेजें या ना भेजें, या पूछ के या किसी की राय लेके ईडी सीबीआई अब काम करना शुरू कर दें?
नहीं, आप तो ऐसे कह रहे हैं कि जैसे चुनाव आयोग, ये जो ईडी है, ये किसी से पूछ के और राय लेके काम करती ही नहीं है। पूछ के राय लेके ही काम करती है, वरना अपोजिशन पार्टी के नेताओं के पीछे नहीं लगे हुए होते, वरना छगन भुजबल को नोटिस जा रहा होता, पेमा खांडू के पीछे सीबीआई ईडी लगी होती, अजीत पवार का नाम चार्जशीट में आ गया होता, हेमंत बिस्व शर्मा को आज भी सीबीआई और ईडी बुला रही होती। ये तो चलता ही पूरा चुनाव के हिसाब से है। आप समझिए इस बात को, ये हम सब लोग जानते हैं। हम लाख बार ये बात कहें कि नहीं जी, ईडी का कोई लेना देना नहीं है, ईडी सीबीआई जो है स्वायत्त संस्थाएं हैं, ये अपना काम अपने हिसाब से कर रही हैं। ये सब जानते हैं कि ये क्या काम कर रही हैं। ये काम सिर्फ और सिर्फ अपोजिशन पार्टी को चुप कराने के अंदर लगे हुए हैं। आज हमारे नेता भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो जाते तो हेमंत बिस्व शर्मा की तरह कहीं पे मुख्यमंत्री बन जाते हैं। तो बहुत आसान है।
आप लोग ही बार बार कह रहे हैं, आज का टाइम आपने रखा था, आपने शुरुआत में कहा कि सुबह सुबह आज ईडी को arvind kejriwal जी के घर आना था। एक दो दिन में अगर ईडी पहुंचती है मुख्यमंत्री के आवास पर और उनकी गिरफ्तारी होती है, उनसे पूछताछ की जाती है, तो आगे क्या करेगी aam aadmi party?
हम क्या करेंगे, हम हमारे को, हमारे मुख्यमंत्री को गिरफ्तार कर लेंगे। हम बस आप जैसों के चैनल पे आके अपना दुख व्यक्त करेंगे, पब्लिक को कहेंगे कि देखिए साहब ये हो रहा है, और क्या कर सकते हैं हम लोग।
यही आरोप आप पर लगाए जा रहे हैं बीजेपी की तरफ से कि आप विंडिक्टिव राजनीति करना चाह रहे हैं, आप विक्टिम कार्ड खेलना चाह रहे हैं।
<laughs> क्या लगाया जा रहा है?
अगर आप लोगों को इतना ही भरोसा है अपनी ईमानदारी पर, saurabh bhardwaj, अगर इतना ही आप लोगों को भरोसा है अपनी ईमानदारी पर, तो क्यों नहीं जाते हैं कोर्ट?
अच्छा, विंडिक्टिव हम हैं
खटखटाइए दरवाजा, सरकार तो सुन नहीं रही आपके आपके हिसाब से।
तो जेल चले जाइए, हैं तो जेल चले जाइए। <laughs> अच्छा अच्छा अच्छा, अब आप ये बताइए कि जिस जिसको अब अपने आप को ईमानदार साबित करना है वो पहले जेल चला जाए और जेल में रहे जब तक वो ट्रायल पूरा नहीं होगा, वरना हम ईमानदार साबित नहीं होंगे। ये तो बड़ा अजीब कानून हो गया। अब आप ये बताइए, मैं इसी सवाल को दूसरी तरफ से करता हूं भारतीय जनता पार्टी से, आपसे नहीं है सवाल, भारतीय जनता पार्टी से। वो कह रहे हैं कि हमें गिरफ्तार नहीं करना भाई, हमें तो पूछताछ करनी है। रोज ईडी के 100 सूत्र 100 टीवी चैनलों को खबर प्लांट कर रहे हैं, हम ये करने वाले हैं, हम ये करने वाले हैं, हम ये करने वाले हैं। उन सूत्रों से कहिए, वो ये कह दें कि हमको arvind kejriwal को गिरफ्तार नहीं करना, हमें सिर्फ सवालों के जवाब चाहिए। सवाल वो लिखित में दे दें, उनको लिखित में जवाब मिल जाएगा। जवाब ही चाहिए ना भाई, गिरफ्तार नहीं करना ना आपको। आप भी ये कह रहे हैं, बीजेपी भी ये कह रही है, ईडी भी ये कह रही है, तो ये कह दें, दे दें, आपके पास जवाब आ जाएगा। जवाब ही तो चाहिए। या खुल के कहिए कि आपको जवाब नहीं चाहिए, आपको arvind kejriwal चाहिए और जेल में चाहिए। खुल के कहिए ना, ये छुप छुप के चुप छुप के गोलीबारी क्यों कर रहे हैं? खुल के आइए मैदान में।
अब बीजेपी कह रही है कि आप लोगों का डर है, तो ये बात हो गई, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, भ्रष्टाचार भी आप करें और आप ही के मुताबिक ईडी सीबीआई काम करने लग जाए।
अच्छा <laughs> अब अब देखिए, कोतवाल तो इस वक्त भारतीय जनता पार्टी है, मैं भी यही कहने वाला हूँ और मैं जानता हूँ कि वो कोतवाल हैं। अब हम कोतवाल की टीम में शामिल हो जाएं तो हम चोर कहलाना बंद हो जाएं, मगर हमने कहा कि हम कोतवाल की टीम में शामिल नहीं होंगे। भारतीय जनता पार्टी कोतवाली कर रही है, अब क्या करें हम बताइए, हमारे पास और क्या चारा है? भारतीय जनता पार्टी में हम शामिल नहीं होंगे, हम डरेंगे नहीं, झुकेंगे नहीं, दबेंगे नहीं, लड़ते रहेंगे।
एक और लाइन का इस्तेमाल आज बीजेपी ने आपके लिए किया है, बड़ी दिलचस्प लाइन है कि जो बवाली थे वो अब सवाली हो गए हैं, और सवाल इतने कि सीबीआई से और ईडी से सवाल करेंगे अब ये लोग, क्यों नहीं करते बवाल जाकर फिर?
अब देखिए, आज भारतीय जनता पार्टी के पास सत्ता है, उनके पास ईडी है, सीबीआई है, बड़ी-बड़ी एजेंसीज हैं, जिस पे चाहे आरोप लगा लें, जिस पे चाहे उन्हीं आरोपियों से उनके खिलाफ गवाही ले लें, जिसको चाहे जेल में डाल लें। ये तो बहुत छोटी सी चीज़ है कि उन्होंने एक तंज लगा, तंज कस दिया, बवाली सवाली कुछ भी बोल सकते हैं वो आज। वो तो अब जेल, आप सोचिए ना कितनी ताकतवर हो गई है एक पॉलिटिकल पार्टी आज कि वो अपने विरोधियों से राजनीतिक तौर पे ना लड़ने के बजाय उनको जेल में डाल डाल के उनको ख़त्म कर रही है। तो मतलब कुछ सालों बाद ये डिस्कशंस हुआ करेंगे कि साहब एक वो समय भी था जब ऐसा किया गया, मगर ये हमारे प्रजातंत्र के लिए अच्छी बात नहीं है, क्योंकि हम जो बात उठाते हैं, अगर हम वो बात उठानी बंद कर देंगे तो इन सरकारों से सवाल कौन पूछेगा? पब्लिक तो पूछ नहीं पाएगी, पब्लिक कहाँ पूछेगी? आप पार्लियामेंट में आप सवाल पूछते हैं, आपको निकाल दिया जाता है, आप ज़्यादा पूछते हैं, आपको जेल बंद कर दिया जाता है। किसी और ने पूछा, आपने उसकी, आपने उसकी जो है मेंबरशिप ही खत्म कर दी महुआ मोइत्रा की। तो आप करें तो करें क्या? मतलब ये जिस लेवल पे आप इस देश के प्रजातंत्र को ले जा रहे हैं, वहाँ पे ऐसा एक तरफा राज आ जाएगा जिसमें सरकार का जो मन आएगा वो करेगी। आप ना उनसे महंगाई पे पूछ पाएंगे, ना आप उनसे जो है बेरोजगारी पे पूछ पाएंगे, ना आप गरीबी पे पूछ पाएंगे। बस आप जो है ये कह सकते हैं कि हाँ जी सरकार की तारीफ कर सकते हैं बस आप। फिर तो सिर्फ तारीफ करने से तो लोकतंत्र नहीं चलेगा, आपको सवाल पूछने पड़ेंगे, अकाउंटेबिलिटी जो है उनकी तय करनी पड़ेगी। अब जो तय करेगा वो जेल जाएगा।
एक के बाद एक कई घोटालों का आरोप बीजेपी आप पर लगा रही है। आज नया मामला मोहल्ला क्लिनिक से जुड़ा हुआ सामने आया है, जिसमें फर्जी मरीजों को आपने टेस्ट करा दिए और उसके नाम पर पैसा ले लिया सरकार से। यह आरोप आप पर बीजेपी की तरफ से लगाया गया और बाकायदा सीबीआई जांच की बात कही जा रही है इसमें भी।
देखिए कौन अफसर हैं वो, डीजीएचएस हैं, हेल्थ सेक्रेटरी हैं, उनको किसने लगाया? arvind kejriwal ने लगाया? नहीं। उनको saurabh bhardwaj ने लगाया? नहीं। ये एलजी द्वारा चुने गए अफसर हैं, केंद्र सरकार द्वारा चुने गए अफसर हैं। हमने तो कई बार शिकायत की है इन अफसरों की कि भाई अफसर ठीक नहीं है, इनको हटा दीजिए। लिखित में शिकायत की है मैंने, सुप्रीम कोर्ट तक में हमने कहा है कि इन अफसरों को हटा दिया जाए। आप अपने चहेते अफसरों को लगाएं, और उनकी नाक के नीचे भ्रष्टाचार हो, फिर आरोप भी आप हम पे लगाएं। ये तो पहला इस तरीके की जांच है जो आप खुद अपने खिलाफ करा रहे हैं, हमारे खिलाफ कोई ना करा रहे हैं, हमने कोई ना फैसले ले रखे हैं, वो तो वो आपके चहेते अफसरों ने वो फैसले रख रखे हैं, फाइलें आपके पास हैं, आपको मालूम है, कराइए। और ये कौ-, ये कौन सा भ्रष्टाचार है जिसके अंदर आप कहते हैं कि पूरी दिल्ली के अंदर नकली दवाइयां चली गई, मगर आपने एक अफसर को जो है सस्पेंड नहीं किया। आज आप कह रहे हैं कि करोड़ों का घोटाला हो गया, आपने एक अफसर को सस्पेंड नहीं किया। क्यों नहीं कर रहे आप अफसर को सस्पेंड? करिए, डालिए उनको जेल में। क्यों डर रहे हैं आप? क्योंकि वो आपके लगाए हुए आपके चहेते अफसर हैं। आप खूब जांच कराइए, हमें क्या इस बात का डर है, करते रहिए जांच।
saurabh bhardwaj जी, जितने भी मंत्री आपके इस वक्त जेल में हैं, संजय सिंह से लेकर मनीष सिसोदिया, सत्येंद्र जैन से लेकर, ये तमाम लोग अभी जेल के अंदर हैं, कोर्ट से राहत नहीं मिल पा रही है। सवाल ये पूछे जा रहे हैं कि जब इतनी आप लोग ईमानदार हैं और कोई सबूत ईडी सीबीआई को नहीं मिल पा रहे आप लोगों के खिलाफ, तो आप कोर्ट में क्यों नहीं प्रूफ कर पा रहे, राहत क्यों नहीं मिलती आप लोगों को?
क्योंकि ये जो कानून है पीएमएलए का, prevention of money laundering act, ये राजनेताओं के लिए नहीं बनाया गया था, ये बनाया गया था organised criminal activities, organised drug cartels, organised terrorist activities, इस तरीके के लोगों के लिए ये पीएमएलए का कानून बनाया गया था कि अगर कोई आदमी पूरे शहर को बम से उड़ाना चाहता है, उसके खिलाफ ये आरोप लगे तो आप उसको पहले जेल में बंद कीजिए और तब तक जेल में रखिए जब तक वो निर्दोष साबित ना हो जाए। ये उल्टा था कानून। ये इसलिए नहीं था कि आप एक मंत्री को किसी आरोप के अंदर जेल में बंद कर दीजिए और तब तक जेल में रखिए जब तक वो निर्दोष साबित ना हो जाए। कानून ये होता है कि आप जेल में तब तक नहीं रख सकते जब तक दोषी ना हो जाए, आपको बेल देनी पड़ेगी। मगर इस कानून के अंदर वो प्रोविजंस नहीं है बेल के, इस कारण इसके अंदर जो है बेल नहीं होती है। ये बात सब लोग समझ रहे हैं, मगर भारतीय जनता पार्टी इन कानूनों का दुरुपयोग कर रही है। फिलहाल तो भारतीय जनता पार्टी के पास सत्ता है, वो जैसा कानून बनाना चाहे बना सकते हैं, जितना मजबूत करना चाहे उस कानून को मदद मजबूत कर सकते हैं। तो इसलिए उनकी चल रही है, इसलिए हमारे लोगों को बेल नहीं मिल रही है। मगर अदालत भी कह रही है, अपने खुद अदालत अपने उस कोर्ट के निर्णय के अंदर लिखती है, जो सुप्रीम कोर्ट के जज साहब ने लिखा है कि ये मामला जो है इसके अंदर कोई सबूत सामने नहीं रख पाई है सीबीआई। कोर्ट कोर्ट में कहा जज साहब ने कि ये मामला आपका ट्रायल में दो मिनट नहीं टिकेगा। पर क्या कर सकते हैं, कानून ऐसा बना हुआ है।
ठीक पैटर्न नजर आ रहा है इंडिया अलायंस में शामिल तमाम नेताओं का। आप लोग कहते हैं कि विपक्ष को टारगेट किया जा रहा है, झारखंड में हेमंत सोरेन हैं, बिहार में तेजस्वी यादव हैं, छत्तीसगढ़ में पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल हैं, सब पर भ्रष्टाचार के आरोप हैं और सबसे ईडी सीबीआई पूछताछ करेगी। लेकिन जब पूछताछ की बारी आती है तो आप लोग बैक स्टेप कर जाते हैं, पूछताछ के लिए नहीं जाते। जब ईमानदार हैं, जब कुछ नहीं किया तो पूछताछ से डरना क्यों?
<laughs> नहीं, ये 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 जो बात आप कह रहे हैं, वो किस लेवल की पूछताछ करेंगे आप? हो तो चुकी पूछताछ, कितनी बार पूछताछ करेंगे आप? रोज बुला के रखेंगे? ऐसा कोई ना होता है। और वही ईडी सीबीआई है जिसकी क्रेडिबिलिटी भारतीय जनता पार्टी इतना बढ़ा चढ़ा के पेश कर रही है। मैं उसी ईडी सीबीआई से पूछना चाहता हूं कि जो ये बड़े बड़े नेताओं के मैंने नाम बताए, हेमंत बिस्व शर्मा, मुकुल रॉय, शुभेंदु अधिकारी, छगन भुजबल, अजीत पवार, पेमा खांडू, नारायण राणे, भाई इनके केसों का क्या हुआ आप भी तो मुझे बताइए। इनको क्यों नहीं बुलाया जा रहा? ये कब जेल जाएंगे? इनसे कब पूछताछ की जाएगी? इनके केस कैसे खत्म हो गए? मतलब किस कानून में इनके इनके केस खत्म हो गए? भाई इनकी तो बड़ी बड़ी इन्वेस्टिगेशन चल रही थी। आप मुझसे पूछ रहे हैं कि साहब ईडी सीबीआई इनको बुला रही है, आप जा नहीं रहे। क्या क्या बची है क्रेडिबिलिटी आज इन ईडी सीबीआई की? मजाक बन गया है ये लोग। सिर्फ एक आपके पास एक डंडा आ गया कानून का, आप उस डंडे से हर एक को हाँकना चाह रहे हैं, हर एक को जेल में डालना चाह रहे हैं, और आप कह रहे हैं अरे साहब आप जेल में नहीं जा रहे, आप डर क्यों रहे हैं जेल में जाने से? तो क्यों जाए हम जेल के अंदर? नहीं जी, जेल में आप इसलिए जाइए ताकि हम आपको सर्टिफिकेट दे दें कि आपने सहयोग दिया, हमें नहीं चाहिए आपका सर्टिफिकेट, आप रख लीजिए अपना वो सर्टिफिकेट। छगन भुजबल को दे दो वो सर्टिफिकेट, हेमंत बिस्व शर्मा साहब को दे दो वो सर्टिफिकेट।
कि सर्टिफिकेट की बात तो आज बीजेपी ने भी उठाई है saurabh bhardwaj जी, कह रहे तो स्वयंभू अपने आप को कट्टर ईमानदार होने का भारत रत्न देते फिरते हैं, अपने आप को कट्टर ईमानदार बताते रहते हैं। अब ये तय तो एजेंसियां करेंगी ना, अगर आरोप लगा है तो जांच के बाद ही दूध का दूध और पानी का पानी होगा, खुद को क्यों सर्टिफिकेट बांटने लगते हैं?
<laughs> अब देखिए, बीजेपी जो कह रही है वो तो बीजेपी कहेगी, आज उनके पास सत्ता है, वो जिसको चाहे इन्वेस्टिगेट करें, जिसको चाहे जेल में डालें। हम तो छोटा सा सवाल कर रहे हैं कि भाई ये जो एक दर्जन नेताओं के नाम मैं आपके यहाँ तीन बार बता चुका, इन लोगों की इन्वेस्टिगेशन कैसे रुक गई? मतलब खुद अजीत पवार के बारे में प्रधानमंत्री कह रहे हैं, आपके देवेंद्र फडणवीस भारतीय जनता पार्टी के कह रहे हैं जेल में चक्की पीसिंग पीसिंग पीसिंग, अजीत पवार चक्की पीसिंग पीसिंग पीसिंग। वो अजीत पवार आज देवेंद्र फडणवीस के साथ डिप्टी सीएम है हर महाराष्ट्र के। कहां गई वो इन्वेस्टिगेशन? आप कह रहे हैं कि इन्वेस्ट ये एजेंसी है, ये बड़ी महान है, ये इनकी इन्वेस्टिगेशन पे भरोसा रखिए, इनसे सर्टिफिकेट लीजिए कि हम जांच में सहयोग कर रहे हैं। कैसे कैसे मान लें, कैसे ये देश मान ले कि एजेंसीज जो है न्यूट्रल हैं? ये लगती ही नहीं न्यूट्रल कहीं पे भी।
अच्छा, सबसे बड़ा आरोप आप पर, आपकी पार्टी पर, आपके नेता पर यह लगता है कि आप लोगों ने अपनी विचारधारा से यू टर्न मार लिया है।
हम पे तो सब प्यार।
आपने अपनी विचारधारा से यू टर्न मार लिया है। जो arvind kejriwal पहले कहा करते थे कि भ्रष्टाचार का आरोप लगे तो अपने पद से इस्तीफा दे दीजिए, जांच में सहयोग करिए, ईडी का समन आया तो आपको जाना चाहिए, वही arvind kejriwal अब कहते हैं कि ये तो सब कुछ गैर कानूनी हो रहा है।
अब देखिए, देखिए, एक समय था जब सीएजी की रिपोर्ट आया करती थी केंद्र सरकार की, और उस सीएजी की रिपोर्ट के ऊपर इतना हंगामा होता था कि केंद्र सरकार के मंत्रियों को इस्तीफा देना पड़ जाता था। सीबीआई की इंक्वायरी होती थी और मंत्री इस्तीफा दे देते थे। वो तब था जब सीबीआई और सीएजी केंद्र सरकार के अधीन होके भी केंद्र सरकार के खिलाफ रिपोर्ट देते थे और जनता कहती थी इस्तीफा देना चाहिए। आज क्या हो रहा है? आज सीएजी की रिपोर्ट आती है, टेलीविजन चैनल्स पर उसके बारे में चर्चा नहीं होती है, उसको दबा दिया जाता है, सीबीआई केस दर्ज नहीं करती है, और मंत्री का इस्तीफा तो भूल जाइए, विपक्ष को ही संसद से निकाल के बाहर सस्पेंड कर दिया जाता है। तो वो समय और था, आज समय और है। आज तो समय वो है जब सत्ता वालों के ऊपर नहीं, विपक्ष वालों के खिलाफ मुकदमे दर्ज किए जाते हैं, उनको जेल में डाला जाता है और उसी विपक्ष से कहा जाता है कि अब तुम कुछ और भी दे दो, अब अपनी बलि भी दे दो, तुमको जेल में तो डाल ही दिया, अब तुम्हारी बलि भी हम ले लें। ऐसा कोई ना होता, ऐसे कोई ना सरकारें चलती हैं। सरकार की जवाबदेही तय की जाती है, विपक्ष की जवाबदेही कोई ना तय की जाती है। आज सरकार नरेंद्र मोदी जी चला रहे हैं और ईमानदारी की कसौटी पे कसा जा रहा है विपक्ष को। ये तो बड़ी अजीब, ये तो उल्टी गंगा बह रही है। ये तो अकाउंटेबिलिटी, जवाबदेही, इनकी सारी डेफिनेशन बदल दी गई हैं। और उन डेफिनेशंस को बदलने के बाद ईडी के बारे में arvind kejriwal जी का एक झूठा ट्वीट, जो कि ट्वीट उन्होंने कभी किया नहीं, वो भारतीय जनता पार्टी के मंत्री जो है उसके स्क्रीनशॉट लगा लगा के ट्वीट करते हैं और टीवी चैनल उसके ऊपर सवाल पूछते हैं। वो झूठा ट्वीट है, उसके ऊपर मुकदमा दर्ज हुआ जा सकता है, वो डिफेमेटरी है, वो आईटी एक्ट का उल्लंघन है।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका saurabh bhardwaj जी हमारे साथ जुड़ने के लिए, हमसे बातचीत करने के लिए। तो दिल्ली में शराब घोटाला हुआ है, इस पर सियासी तकरार लगातार जारी है। आम आदमी पार्टी का कहना है कि कट्टर ईमानदार वाली छवि को धूमिल करना चाहती है भारतीय जनता पार्टी, तो बीजेपी का कहना है कि जब भ्रष्टाचार ही नहीं किया तो डर काहे का।